हेलो फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो में देखिए हम लोग बात करने वाले हैं जिन स्टूडेंट्स ने CA Intermediate का मई 2024 के अंदर एग्जाम दिया था, जैसा कि उन्हें पता है कल उनका रिजल्ट आने वाला है। तो सर इस रिजल्ट को हम किस तरीके से वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं, इसी के ऊपर आज मैं आप लोगों के साथ बात करने वाला हूं। तो पूरा प्रोसेस क्या रहने वाला है आपका देखिए रिजल्ट चेक करने का, आइए इस वीडियो के अंदर स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ इसको जरूर शेयर करिएगा। तो सर सबसे पहली चीज देखिए आपको क्या करना है, आपको गूगल को ओपन करना है और जब आप गूगल को ओपन करेंगे देखिए तो आपको वहां पर इस तरीके से देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ I C I dot N I C dot in results, देखिए इस वेबसाइट पे आपको जाना है। तो पहला लिंक देखिए आपका आ जाता है, आप अगर सी ए रिजल्ट भी लिखेंगे तो भी आपको पहला लिंक देखिए ये देखने को मिल जाएगा। इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे देखिए तो आपके सामने जो टैब ओपन होगा देखिए वो ये टैब ओपन होगा। तो यहाँ पर देखो इंस्टीट्यूट ने इस बार रिजल्ट के लिए देखिए थोड़े से चेंजेस करे हैं। पहले क्या होता था, यहाँ पर आपको पुराने रिजल्ट्स का डेटा दिख जाता था और आप अगर पुराना रिजल्ट चेक करना चाहते हैं और आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर, रोल नंबर वगैरह है तो आप चेक कर सकते थे। तो अब इंस्टीट्यूट ने देखिए यहाँ पर क्लियरली लिख दिया कि आप रेगुलर अपडेट्स के लिए I C I dot O R G website पर जाकर चेक करते रहिए। तो लेकिन आपका जो प्रोसेस रहने वाला है रिजल्ट चेक करने का वो अभी भी सेम रहेगा, ठीक है जी। ऐसा नहीं है कि उसके अंदर कुछ नया चेंज आ गया है, बस यहीं पर आपको इसी वेबसाइट के ऊपर ये चीज़ देखने को मिलेगी। अब किस तरीके से आप इस चीज़ को देख सकते हैं, आइए आगे की वीडियो के अंदर समझते हैं।
यहाँ पर फाउंडेशन की टैब के ऊपर ही दो सेपरेट टैब्स प्रोवाइड की जाएंगी। तो जो सबसे पहला लिंक होगा वो फाइनल के रिजल्ट को चेक करने का लिंक होगा और जो सेकंड लिंक होगा वो इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन का होगा। तो आपको इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन की टैब को क्लिक करना है और इस पेज पर यहाँ पर आपको अपना रोल नंबर और उसके नीचे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करना है और जो कैपेची कोड आपको इस पेज पर प्रोवाइड किया जाएगा वो यहाँ पर फिल करना है और उसके बाद सबमिट के बटन को प्रेस करना है। तो जैसे ही आप अपने क्रेडेंशियल्स को फिल करेंगे और सबमिट के बटन को प्रेस करेंगे तो नेक्स्ट स्क्रीन के अंदर आपको आपका रिजल्ट प्रोवाइड किया जाएगा। बच्चों, हैवी ट्रैफिक होने के कारण हो सकता है कि जो ये वेबसाइट है थोड़ा स्लो खुले, थोड़ा डिले से खुले, या जो आपके रिजल्ट की विंडो है वो थोड़ी स्लो खुले, लेकिन आप ना तो इस पेज को रिफ्रेश कीजिएगा ना कोई नई विंडो खोलिएगा, क्योंकि जैसे जैसे सर्वर पर ट्रैफिक कम होगा तो with in one to two minutes के अंदर आपको आपका रिजल्ट प्रोवाइड किया जाएगा।
तो मैं उम्मीद करता हूं कि यहां तक आपको देखिए अच्छे से समझ में आ गया होगा कि आप किस तरीके से अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं और आपने अच्छे से देख लिया। नहीं समझ में आया तो एक बार आप दोबारा से इस चीज को देख लीजिए। इसके साथ साथ देखिए आपका रिजल्ट कैसा भी रहता है, चाहे पॉजिटिव आए या नेगेटिव आए, आपको देखिए गूगल फॉर्म दिया जा रहा है। इस गूगल फॉर्म को जरूर फिल कीजिएगा। जो बच्चे पास हो जाते हैं उनके लिए अलग देखिए गूगल फॉर्म है और जिनका पास नहीं होता है उनके लिए देखिए अलग गूगल फॉर्म दिया है। तो यहाँ पर गूगल फॉर्म की मदद से देखिए आप लोगों की काउंसलिंग की जाएगी। अगर जो बच्चे देखिए नहीं एग्जाम क्लियर कर पाए उन्हें क्या देखिए तैयारी करनी चाहिए, किस तरीके से आगे की अपनी स्ट्रैटेजी रखनी चाहिए ताकि वो एग्जाम को क्लियर कर ले, और जो बच्चे पास हो जाते हैं उनकी फाइनल के लिए आगे किस तरीके की स्ट्रैटेजी रहनी चाहिए, इस चीज़ के ऊपर देखिए काम किया जाएगा। तो आपके पास गूगल फॉर्म का जो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, प्लीज इन दोनों फॉर्म्स को जरूर भरिएगा। इसके साथ साथ देखिए जो बच्चे एग्जाम नहीं क्लियर कर पाते हैं उनके लिए एक और चीज़ है कि सर आप हमारे बैच 75 का यूज़ कर सकते हैं। ऑलरेडी बैच 75 देखिए आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में मिल जाएगा। आप देखिए ई स्कॉलर्स डॉट इन हमारी वेबसाइट है, उस पर जाकर विजिट कर सकते हैं। ठीक है जी, triple eight triple eight zero four zero two हमारा सपोर्ट टीम का नंबर है, आप यहाँ पर मैसेज कर सकते हैं, हमारी सपोर्ट टीम आपसे कनेक्ट होगी। और इन कोर्सेज के थ्रू देखिए आप बड़ी आसानी से जो है अपनी तैयारी को कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर देखिए आपको एक महीने के अंदर 75% टू 80% जो है सिलेबस की कवरेज मिल जाती है विद प्रैक्टिस क्वेश्चंस। तो आप बहुत अच्छे तरीके से देखिए अपना जो है तैयारी कर सकते हैं एक महीने के अंदर विद रिवीजन इन कोर्सेज की मदद से। अपने फ्रेंड्स के साथ भी जरूर शेयर करिएगा अगर उन्हें इस चीज़ की जरूरत हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।